इस बेहन का नाम बलजीत कौर है जिस तरह पवित्र बाइबल में भजन सहिता 21 उसकी चार में लिखा है। सारे पेंट्रा में जैन से दी मेरा नाम बलजीत कौर है। मेरे अस्वेंदा नाम गगन धीपा। असी लोधी आने दे रहन वाले हैं। आज जैसी अपने बेटे दे जीवन दी गवाई देन जा रहे हैं। के केस तरह पर मेशर ने उसनू मौदे मुदे विचो बाहर कड़िय और एक नमा जीवन देता। मेरे बेटे दी उमर एक साल है। जोदो सातमी ने दा सी ता एक दो नोनू लूज मोशन लाग गए। असी लोकली पेंट दे डॉक्टर नू दखाया। त्योन ने नू दो दिंदी दवाई दिती। त्योन दो दिंदी दवाई दिती उनू फरक जानगे। जोदो दो देन दी दवाई देन तो बाद भी उनू फरक नहीं पिया। वह और भीमार हो गया। फिर उनू असी दुबारा लेके गए। ते डॉक्टर ने टेस्ट किते। ते टेस्ट करन तो बाद हो जी पोट्स दे विचाया। विए बहुत ज़दा दासरे सी जी आई लेवल दी इन्फैक्ष्न हो चुकी है जो कि पन्ताडी तो पॉइंट पोइंट गए। एग दी आड़ार से नुटे कर्वाया कि नहीं लió कोई फरक नहीं प्या। जोदो चार दिन मेरा बेटा उस जगा ते एडमिट रहा जोदो असी दिस्चार्ज करवा के कार लेया आई ते कार आके उधी हालत हो जादा खराब हो गई एननी जादा खराब होगी के ओ जदो अनू पोटी कारदा सी तो अधे ब्लाड दे पीस वियोंड लागे सी ते असी बहुत जादा डार गे फिस आनू डॉक्टर ने क्या के इनू इंडोस्कोपी करवानी पैनिया उनना ने सानू हो डॉक्टर दा अड्रेस दे देता कि ओ कि अनू ने सानू रिशेप्शन ते साड़ी स्लेप गारा काट देती ते इनका अंटे लाइन देविछ बैठन तो बाद जदो साड़ी वारी आई तो डॉक्टर ने सानू उधिया इधिया रिपोर्ट से देखके ही सानू जवाब दे देता कि मैं ता इंडोस्कोपी कर दा इनने छोटे बच्चे दी ते साड़ा मान होर जाधा निराश हो गया कि रिपोर्ट से विछ पता निया जहा किया कि डॉक्टर वी जवाब दे रहा है असी अनू फेर निराश हो के कार लाय आई ते जदो सी कार लाय के आई असी ओधी हालत नू देखके होर जाधा कबर आ आई अधी हो डॉक्तर नू दखाया ते उनन ने वी जवाब दे देता जदो तीसरे दॉक्टर ने वी जवाब दे देता फिर चोथे ओस्पिटल दे वेच गए जदो ते वी गए ते दॉदी हालत देखके उनू जवाब दे ता कि मैंनो आड्मित नी कर सगदा लेकिन असी कर लिया डॉक्तर केन अगिया एदे विच ब्लाड शिर्फ पांचो ग्राम रह गया या जीदे नारेदा रसी ट्रीटमेंट शुरू नहीं कर सकते ते सब तो पहला अननु ब्लाड चुडा अनना शुरू कर देता ओधा ट्रीटमेंट शुरू कीता ते देन दे वेचोन नू टिन वार है वी डूस दी दवाई दी जान दी छी ते तिन टाइम उन्हा अनू इंजेक्शन लागदे छी दे बुरे दे वेचोन नू सतसाथ आठ आठ इंजेक्शन देटे जान दी बहुत जादा है वी डूस दे ताँ जो उन्हाँ फरक पैसके लेकिन उनू बिलकुल भी आट तो दास दिन उते अडमेट रहन दो बाद जोदो दोक्टर ने उनू डिस्चार्ज कार देता उज़े जैल को लगाई रखी के कैन लगे कि तुसी पांच दिन तक इनू हर रोज सवेर और शाम ऑस्पिटल लेके और के दे इंजेक्शन जेड़ी रहे गेने उन लाग जा असी दो टाइम इंजेक्शन लबाण दे लेगी सवेर और शाम नू जानदे सी जोद असी जानदे सी ता फिर वियो नू फरक नहीं सी पह रहे है जोदो लास्ट इंजेक्शन रह गया सी तो जदो ऑस्पिटल गए असी डॉक्टर नू पुछा जा कि कि डॉक्साब इनू क पूरे वर्ड दी हाई टॉप क्लास दी दवाई असी तो अपर कोई मैडिसन नी बढ़नी जो कि एनू ठीक कर सके ते जदो असी फेर असी डॉक्टर नू पुछा जे कोई मेजर प्रॉबलम है तो सुसी सानू दासदा वो असी एनू किते होर ले जाए जाए ते डॉक्टर असी बिल्कुल उनू फरक नी सी पहर रहा ते जदो असी उत्हों उनू कार लेके आई तो असी बहुत जादा रोए असी रोरों के एक दूसरे ना गालकारन लगे कि होना सी की करिये जदो चौथे डॉक्टर तो भी कोश नी हो सक्या फेर असी कार लेके आई तो जदो असी बहुत आई होड़ों के एक साड़िया रिश्थेधारा ने गाल कीती कि साड़े गुर्दाशपूर दे विच इक बच्चे ने डॉक्टर ने हो कह रहे कि सानो एदिया रिपोर्ट्स वर्ट्स वर्टषब किती या तो आन रिपोर्टस देखे क्या के इस दी मेजर पर उन्हों केंज सिवी एग जड़ा ट्रीटमेंट आ एलुद्याने देविच खर्चा बहुत जादा या जो कि दो तो टाइ लग पैदा या फिर और लगे कि तुसी एनू पीजी आई देविच लेजाओ जल्द जल्द पीजी आई देविच लेजाओ ताह जो एग आरे सी कि बहुत छोटाया सेवन मांथ दाया एपरेट के स्थरा करवावेगा पिरसी बहुत जादा परेशान हो गए सअधी सारी फैमली बहुत जादा रो रही इसी जदो सटाव बेटा बिमार सी उन उस देन बेच बहुत परेशानी देविच सि ज़ोगि उन्ह इना बिम से नेधिन सी करो फोन आवे बीजों सोग साही होगे पर जदो भी एटे फोन आदा सी मैं फोन गर करके पूच्छ दा से गा वी एधी हलाद के हो जे यह तो कि अच्छ नूवे ही मिल दा सी भी जा ठीक निये ऊब बार बार पुटें करी जा रहा है इसले कारना अच्छ बहुत जटे लिए इसाधा इक वैठाया हो वी बहुत जादा बर्मार वोधे कारण आसी साजियां जख जह कर दे ले एंग जो कर दें तो पैंडे साडी फैमिली हो आप रहे अरहांग भूट परेशान सी एगे कारने को कि है भूछ भूट बिमार हो गया कर दो आदुन हो अडार एक खर्चा दस्या तासी बहुत जादा परेशान हो गए ते उस्तों बाद असी का रा गए असी का रहा के अपनी फैमिली ना गाल शेर कीती के डॉक्टर इस तरह कह रहे ने साथी फैमिली के अन लगी कि कोई गाल नहीं हो और असी नो पीजी आई देवेच लेके चलांगे ते उस्तों बाद साड़ा मान बहुत जादा रोहा सी अपने बच्चे नू दे के बहुत जादा रोंदे सी क्योंकि ओधी बॉड़ी ने मुवमेंट करना बांध कर देता सी अ प्रस्तों प्राम प्रस्तों देख अजया एवेचि दूसरी देन लेके जाना सी तह वीरवार स्वेर नू मेरी नणा अनने में सानू किया कि तुसी एनो खाम भराचर्च देवेच लेके याओ कि एथे यार्ट एके ठीक हो जाएगा मेरी ननान इस कामरा चर्च दे नालों काफी लंबे समय तो जुड़े हुए सान ते उन्हा ने एक दिन सानों फोन करके क्या कि तुसी एनों लेके कामरा चर्च दे वेच आ जाओ ज़ादो तुसी एत्थी आऊंगे ता ये बिल्कुल ठीक हो जाएगा ता साधी उमीर ता पहला ही डोट चुकी सी असी बहुत जादा परेशान सी के ना पैसा लगाउन दे बावजूद भी ये बिल्कुल ठीक नहीं हो रहा सी ज़ाक्टर ने भी कह देता सी के इनों उपर वाला ही बचा साग दाया फिर असी एनों चर्च दे विच लेकी आए ज़स दन असी चर्च लेकी आए ते असी सारे रस्ते रोंदे ही आ रहे सी बहुत जादा रो रहे सी तो ज़दो असी चर्च दे लेकी आए दोजार इकी देन वीरवार नो असी पहली वार खामरा चर्च देविच अपने बेटे नू लेके आई तो ओधी हाल तो बहुत जादा खराब सी ओपांच-पांच मेंट पांच-पांच मेंट बाद पोटी करदा सी ओधी हाल तेनी जादा खराब होंदे कारण असी अपने बेटे देपे अपलाई किता उधी पूरी बोडी देप आईल अपलाई किता और मैं जानता हूं जब आपको छूएगा आपके लाइफ को यह वंडर करेगा युशी मसी के नामें अगरामे नो चाहे यह फ्लेस्टिंग अपके अपने ओयल को निकालो लगाओ अपनी बड़ी के उपर अपने दाइने हाथ के उपर इस ओयल से वो शैतान जो आपके लाइफ में वो निकल जाए जदो हैं असी नाइंटेंग ओयल उदे पेटते ते अपलाई कीता ते ओसे वेड़े उनू टॉयलेट आई तो अजी टॉयलेट दे विचो बहुत सारे काले रंग देता आगे बाहर निकले असी देखे बहुत जादा हरान सी के केस तरह हो सकता है फिर उने पूरे दिन बिलकोल उने कोई पोटी निकीती कोई उनू लूज मोशन नि लगे शाम नो फिर जान लगे जदो मीटेंग खतम हो गई तो असी जान लगे उस वेड़े फिर उने पोटी कीती फिर उसे तरह उ उसी पोटी देविचों बहुत सारे काले रांग देता अगे निकले जदो असी कार गये असी अपने बेटे नू जाके चैक कीता ना ता उनू कोई लूज मोशन सी ना ही ओदी पोटी देविच कोई बलाड दे पीस आ दे सी ना ही उनू कोई होर प्रॉब्लम मारे सी ओ बिल दाया ना ही कोई उसनों कोई इंफेक्शन है नॉर्मल बच्चान दी तरहा हो नॉर्मल ही पोटी कर दाया और वो बिल्कुल ठीक है असी सारे नूए ही मैसेज देना चौने है के परमेशर दे विच बढ़े रहो परमेशर ता नूँ जरूर चंगा करेगा परमेशर दे वेची जिन्दगी है परमेशर ही जीवन देना है उदे विच बढ़े रहन दे नाड़ ही सानू बहुत सारी आशिशा मेल दिया ने परमेशर दाता अनवाद कर दे है उस दिन तो मेरा बेटा बिल्कुल ठीक है इस चंग्याई दे ली मैं परमेशर दा और परमेशर दे दाज दा बहुत जादा ता अनवाद कर दिया सारे परमेशर के दास के द्वारा टीचिंग्स को सुनने के लिए अनाउंस्मेंट्स और अपडेट्स को जानने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन को दबाने ताकि जब भी कोई नई अपडेट हो तो आप सबसे पहले जान सकें